बाकी एक दो मैडम है जो कि लाइव क्लास में ऐसे बाल से बिखेर के आती हैं, काफी सारे लोगों ने। और फ्रेंड्स ये कई बार टीचर का डिसीजन नहीं होता, टीचर कई बार इसको अपने मन से भी नहीं कर रहा होता है। पता है कौन कराता है? जो कि ये बोलते हैं कि मुझे इतने करोड़ का ऑफर आया सामने से, टाइम और पैसा दोनों वेस्ट हो जाएंगे। बल्कि मैं तो ये कहूंगा जब आपके पास फ्रीडम है तो उसका बेनिफिट आपको उठाना चाहिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि यहां पर आपको बहुत ही चालाकी से मैनिपुलेट किया जा रहा है। दो घंटे का शायद लाइव सेशन किया जिसमें बहुत बुरी तरीके से रोए कि सपोर्ट करिए, व्यूज देखिए, मेरी वीडियो, कोर्स परचेज करिए, तो आप किसी भी एग्जाम को अच्छे मार्क्स के साथ क्रैक कर ही नहीं पाओगे। दोस्तों अगर आपने भी कोई ऐसा गोल बना रखा है कि मुझे जल्दी से जल्दी एक अच्छी highest paying reputed government job लेनी है, चाहे उसके लिए मुझे कितनी भी मेहनत क्यों ना करनी पड़े मैं करूंगा, तो आज का ये वीडियो स्पेशल आपके लिए ही है, इसलिए थोड़ा ध्यान से आखिर तक जरूर देखेगा। और अगर आप इस वीडियो को समझ जाओ तो दोस्तों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा जरूर शेयर करिएगा, और अगर आपका कोई सजेशन हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी चीजों और तत्वों के बारे में जिनसे आपको बहुत ज्यादा बच के रहना है, जो चीजें आपको बिल्कुल भी नहीं करनी, क्योंकि फ्रेंड्स कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि आपको आपके गोल से बहुत ज्यादा दूर ले जाएंगी और आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके हाथ में केवल फेलियर ही लगेगा। देखिए फ्रेंड्स ये जो आज का एजुकेशन सिस्टम है और स्पेशली जो एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करने वाला और कराने वाला सिस्टम है, इनसे मैं कुछ पर्दे हटाने की कोशिश करूंगा। I hope आप चीजों को अच्छे समझ जाओ और आप गलत डायरेक्शन में जाने से बच जाओ। देखिए फ्रेंड्स आज नब्बे percent competitive exam aspirants online classes के थ्रू प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिसमें ऑब्वियसली कोई बुराई नहीं है। टेक्नोलॉजी है जो कि आपको फ्रीडम दे रही है कि आप घर बैठे प्रिपरेशन कर सको। ऑब्वियसली टेक्नोलॉजी का आपको राइट वे में बेनिफिट भी उठाना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स प्रॉब्लम यहां पर शुरू होती है जब आप रेगुलर बेसिस पर डेली चार चार पांच पांच घंटे की ऑनलाइन क्लासेस लेते हो और रात में भी ग्यारह बारह एक दो तीन बजे तक आप ऑनलाइन क्लासेस में ही घुसे रहते हो और आपको लगता है कि आज तो मैंने बहुत ज्यादा प्रिपरेशन कर ली, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी ये आपके लिए टोटल वेस्ट ऑफ टाइम है। देखिए फ्रेंड्स एक चीज का ध्यान रखिएगा, अगर आपको जरूरत है रेगुलर बेसिस पर क्लासेस लेने का तो एक दिन में एक सब्जेक्ट के लिए एक घंटे से ज्यादा ऑनलाइन क्लास मत लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आपको आपके माइंड को भी टाइम देना चाहिए ताकि जो डेटा आपने कंज्यूम करा आपका माइंड उसको अच्छे से रीड कर सके, उसको एक्सेस कर सके, उसको प्रोसेस कर सके। फ्रेंड्स जो फॉर्मेट स्कूल टाइम में फॉलो होता था, यानी कि एक घंटा एक ही सब्जेक्ट पढ़ाया जाता था, अब भी आपको उसी फॉर्मेट से प्रिपरेशन करनी चाहिए। और फिर आपको सेल्फ स्टडी के ऊपर ज्यादा फोकस करना चाहिए कंपैरेटिवली ऑनलाइन स्टडी, क्योंकि friends self study is more powerful than any classes. Friends मैंने काफी सारे स्टूडेंट्स को देखा है वो एक दिन में चारों सब्जेक्ट की दो दो घंटे की क्लासेस लेते हैं, तो दिन में आठ घंटे की तो ऑनलाइन क्लासेस ही हो गई और फिर सेल्फ स्टडी का टाइम नहीं बचता। और ये आपको अच्छे से पता ही होगा, अगर आप सेल्फ स्टडी को प्रॉपर टाइम नहीं दे पा रहे हो तो आप किसी भी एग्जाम को अच्छे मार्क्स के साथ क्रैक कर ही नहीं पाओगे। तो फ्रेंड्स अगर आप एक परफेक्ट प्रिपरेशन करना चाहते हो तो हमेशा वन पॉइंट फाइव टाइम वाला फॉर्मूला लगा के चलिएगा, यानी कि अगर आपको रेगुलर क्लासेस लेने की जरूरत है तो आप जितना टाइम क्लासेस ले रहे हो उसका डेढ़ गुना आपको सेल्फ स्टडी भी करना चाहिए। मान के चलिए एक दिन में आपने एक सब्जेक्ट की एक घंटे की क्लास ली, तो एक घंटे का डेढ़ गुना कितना हो गया, डेढ़ घंटा। जो आपने क्लास में पढ़ा उसको डेढ़ घंटा आपको सेल्फ स्टडी भी करके पढ़ना पड़ेगा, उसको एक परफेक्ट प्रिपरेशन माना जाता है। और हाँ, मैंने कई बार एक और चीज नोटिस की है, बहुत सारे स्टूडेंट्स रात में ग्यारह बारह एक दो तीन बजे तक ऑनलाइन क्लासेस लेते रहते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है। फ्रेंड्स, ये आपकी आईज को तो डायरेक्टली इफेक्ट करता ही है, उसी के साथ साथ आपके ब्रेन को भी बहुत ही हार्डली इफेक्ट करता है। फ्रेंड्स, एक साइंटिफिक रिसर्च भी यही कहते हैं कि हमें रात को दस बजे के बाद डिजिटल स्क्रीन को फोकस नहीं करना चाहिए। ये आपकी आंखों को तो इफेक्ट करेगा ही, उसी के साथ साथ आपके ब्रेन को भी बहुत ही जबरदस्त तरीके से डैमेज करता है। जो आपकी रिटेंशन पावर होती है ना, ये उसको बहुत ही बुरी तरीके से इफेक्ट करता है, आपकी रिटेंशन पावर घट जाती है। तो याद रखिएगा, कभी भी दस बजे के बाद ऑनलाइन क्लासेस मत लीजिएगा। अब काफी सारे स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम भी मुझे आती रहती है कि भैया आपने बोल तो दिया कि एक घंटे से ज्यादा एक सब्जेक्ट की क्लास नहीं लेनी चाहिए, रात में दस बजे के बाद ऑनलाइन क्लासेस नहीं लेनी चाहिए, लेकिन हम करें क्या? जिस स्टडी प्लेटफॉर्म से हम पढ़ रहे हैं, जिस टीचर से पढ़ रहे हैं, उनका टाइम टेबल तो यही है, वो तो डेली हर एक सब्जेक्ट की क्लासेस लेकर आते हैं, वो तो रात में दस ग्यारह बारह एक बजे तक पढ़ाते हैं, तो हम चीजों को कैसे मैनेज करें? फ्रेंड्स, ये आपकी गलती है, आपके हाथ में टेक्नोलॉजी है, आप टेक्नोलॉजी से घिरे हुए हो, आपके हाथ में फ्रीडम है, आप जब चाहो आप क्लासेस ले सकते हो। आप उस टीचर के टाइम टेबल के अकॉर्डिंग मत चलिए, अपने अकॉर्डिंग चलिए। फ्रेंड्स, चीजों को इजी बनाने की कोशिश करिए, कॉम्प्लिकेटेड मत बनाइए। अगर आपको जरूरत है केवल जनरल अवेयरनेस की क्लास की, अगर आपको जरूरत है केवल मैथमेटिक्स की ऑनलाइन क्लास की, तो आप क्यों चारों सब्जेक्ट की क्लास ले रहे हो? रीजनिंग को खुद करो, खुद टाइम दो, जितना ज्यादा हो सके सेल्फ स्टडी से कवर करने की कोशिश करो। हमेशा बोलता हूं फ्रेंड्स, टारगेटेड पढ़ो, क्लासेस भी टारगेटेड लो। अगर आपको बहुत ज्यादा जरूरत है कोई ऑनलाइन लेक्चर लेने की, कोई पर्टिकुलर टॉपिक आपको खुद से समझ नहीं आ रहा है, आपको जरूरत पड़ रही है ऑनलाइन क्लासेस लेने की, तो उसी पर्टिकुलर टॉपिक को क्लियर करने के लिए आप क्लासेस लो। ऐसे टाइम वेस्ट मत करिए। आपको कुछ आता है कुछ नहीं आता है, फिर भी आप चारों सब्जेक्ट की आठ आठ घंटे की क्लासेस ले रहे हो, ये टोटल वेस्ट ऑफ टाइम होता है। इस टाइम को वेस्ट करने से बचेगा, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप कहीं पैसा दे रहे हो या फिर टाइम दे रहे हो, दोनों एक ही बात होती है। बल्कि फ्रेंड्स मैं तो ये कहूंगा जितना ज्यादा हो सके लाइव क्लासेस को अवॉइड करने की कोशिश करेगा, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने मैक्सिमम टाइम नोटिस किया है कि काफी सारे टीचर लाइव क्लासेस में बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूम करते हैं। अगर कोई टीचर दो घंटे की लाइव क्लास ले रहा है तो उसमें से आधे से एक घंटा तो वो कमेंट पढ़ने में लगा देता है, और आपको लगता है कि आज तो मैंने मैथमेटिक्स की दो घंटे की क्लास ली। दो घंटे में जितना मटेरियल, जितना डेटा स्टोर होना चाहिए था आपके माइंड में, वो नहीं जा पाता, और आपका डेटा, पैसा, टाइम सब कुछ वेस्ट होता है। मैंने खुद कई बार ये नोटिस किया है, जब कोई टीचर लाइव क्लास स्टार्ट करता है तो तीन से चार मिनट तो कैमरे के सामने आने में ही लगा देता है, उसके बाद लाइक शेयर करवाने में लगा देता है, उसके बाद कमेंट पढ़ने में लगा देता है, और फिर बीच बीच में फालतू की इधर उधर की बकवास करने में लगा देता है। तो ऐसे ही आपका टाइम कंज्यूम होता रहता है, वेस्ट हो रहता है, आपको पता भी नहीं चलता। और हाँ यार, आज यहां पर मैं एक और चीज पॉइंट आउट करना चाहूंगा। मैंने इस चीज को बहुत ज्यादा नोटिस किया, छोटी छोटी क्लिप वगैरह मेरे सामने आती रहती है। फ्रेंड्स स्पेशली कुछ टीचर टीचर क्या कहेंगे यार उनको, कुछ स्पेशली कुछ मैडम है एक दो, एक दो तो नहीं है, वैसे तो बहुत सारे हैं। बाकी एक दो मैडम है जो कि लाइव क्लास में ऐसे बाल से बिखेर के आती हैं। काफी सारे लोगों ने मुझे Instagram पे क्लिप्स डी एम की और यूट्यूब के ऊपर वीडियोस वगैरह आती रहती हैं। मतलब यार उनका कमाल ही है, क्लास के बीच में पूरे लाइव सेशन में कमेंट पढ़ के इधर उधर की बातें करके ही टाइम वेस्ट करते रहते हैं। अगर एक से डेढ़ घंटे की लाइव क्लास चल रही है तो उसमें मुश्किल से दस से पंद्रह मिनट वो पढ़ाते होंगे। मतलब यार कोई स्टूडेंट कमेंट करके पूछ रहा है कि मैडम आप मुझसे शादी कर लो, तो उसका रिप्लाई दिया जा रहा है मैं तुम्हें चमाट मार दूंगी, ऐसी ऐसी बातें चल रही हैं। मतलब यार क्लास के बीच में ही फालतू की बकवास चल रही है। कोई अगर स्टूडेंट कमेंट करके पूछ भी रहा है तो जरूरी है उसका आंसर करना। आपका फोकस प्रिपरेशन के ऊपर रहना चाहिए, आपका फोकस पढ़ाई के ऊपर रहना चाहिए। आप फालतू की कमेंट का आंसर क्यों कर रहे हो? लाइव क्लास चल रही है, कोई क्यू एंड ए सेशन थोड़ा ही ना चल रहा है। और मैंने इस चीज को भी नोटिस किया है, स्टूडेंट कमेंट करके कुछ पूछ भी नहीं रहा, फिर भी उसका जवाब दिया जा रहा है कि हाँ मुझसे ऐसा पूछा होगा। आप नीचे जाके स्क्रॉल करोगे, कोई स्टूडेंट ऐसा कोई सवाल भी नहीं पूछ रहा है, फिर भी फालतू में उसके बारे में बकवास हो रही है, फिर भी फालतू में ऐसा जताया जा रहा है कि हाँ स्टूडेंट ने यह सवाल पूछा है। फ्रेंड्स आपने देखा होगा, मैं तो रिकॉर्डेड वीडियो बनाता हूं, काफी सारे लोग पर्सनल सवाल भी पूछते हैं कमेंट में भर भर के। मैंने कभी उसका रेस्पॉन्स किया, मैंने वीडियो में उसके बारे में जिक्र किया नहीं, कमेंट में ही आपको कभी कभी आंसर दिया होगा, लेकिन कभी भी मैं ऐसे टाइम वेस्ट नहीं करता। तो यार टीचर है, स्टूडेंट को सही डायरेक्शन दीजिए, कम से कम उनका टाइम तो वेस्ट मत करिए। बहुत सारी ऐसे मैंने चीजें की है। कुछ लोग तो लाइव क्लास के बीच में फोन पे बात करने की एक्टिंग करके ही टाइम वेस्ट कर रहे हैं, कुछ लोग क्लास के बीच में क्रिकेट मैच भी चला दे रहे हैं। तो मतलब यार कुछ भी हो रहा है और आपको लगता है मजा आ रहा है। और फ्रेंड्स ये कई बार टीचर का डिसीजन नहीं होता, टीचर कई बार इसको अपने मन से भी नहीं कर रहा होता है। पता है कौन कराता है? जो बड़े बड़े स्टडी प्लेटफॉर्म है ना, उनके जो सोशल मीडिया मैनेजर्स हैं, सोशल मीडिया हैंडल करने वाली कंपनीज है, वो ऐसा कराती हैं। क्योंकि हमें तो उसका अच्छे से पता है, हमें बहुत सारी कॉल ईमेल्स आते हैं कि सर हम सोशल मीडिया हैंडल करते हैं, आपके यूट्यूब चैनल हैंडल करेंगे, ऑडियंस को किस तरीके से खींचना है, क्लासेस के बीच में क्या क्या बात करनी है ताकि स्टूडेंट ज्यादा से ज्यादा अट्रैक्ट हो सके। तो ये वो सब पूरा फंड है, उसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। बस मैं ये कहना चाहता हूं कि लाइव क्लासेस को अवॉइड करने की कोशिश करिएगा। बस मैं यही कहना चाहता हूं, जो फालतू का लाइव क्लासेस के अंदर टाइम वेस्ट होता है उनसे बचने की कोशिश करिएगा। जिस टॉपिक को क्लियर करने के लिए ऑनलाइन लेक्चर की जरूरत पड़ रही है उसी को क्लियर करने के लिए आप क्लासेस वगैरह की हेल्प ले सकते हैं। और हाँ, करंट अफेयर से रिलेटेड एक और चीज मैंने देखी है, काफी सारे लोग डेली मॉर्निंग में दो दो तीन तीन घंटे की करंट अफेयर की क्लासेस लेके आ जाते हैं और आप मजे से दो तीन घंटा उनको दे भी दे देते हो। फ्रेंड्स करंट अफेयर के साथ एक फैक्टर जुड़ा हुआ है, यहां पर आपको जरूरत नहीं है कि आप डेली दो दो तीन तीन घंटे की रेगुलर बेसिस पर क्लासेस लो। अगर आप वीकली या फिर मंथली करंट अफेयर का कंपाइलेशन भी कवर कर रहे हो वो इनफ होता है, काफी होता है। आप मंथ में कोई मंथली करंट अफेयर की मैगजीन ले लो, उसको कवर करो, फिर नेक्स्ट मंथ कवर करो, ऐसे भी काम चल जाएगा। या फिर कोई मैराथन वगैरह लेकर आ रहा है पूरा मंथली या फिर वीकली, उससे रिलेटेड आप नोट्स वगैरह बना के करंट अफेयर को प्रिपेयर कर सकते हो। छोटा सा सेक्शन होता है, दस से बारह क्वेश्चन आते हैं, आप आसानी से कर लोगे। बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना केवल करंट अफेयर सेक्शन के ऊपर ही, और वो भी ऑनलाइन क्लासेस के अंदर। अब फ्रेंड्स यहां पर एक और पॉइंट है ऑनलाइन कोर्सेज को लेकर। मैंने नोटिस किया है बहुत सारे स्टूडेंट S S C C P O S I की तैयारी कर रहे हैं, उन्होंने किसी टीचर का, किसी स्टडी प्लेटफॉर्म का सी पी ओ के लिए ऑनलाइन कोर्स परचेज कर लिया, वो प्रिपरेशन करने लग रहे हैं। फिर दो महीने बाद एस एस सी सी जी एल की वैकेंसी आ जाती है, उनका फोकस शिफ्ट हो जाता है एस एस सी सी जी एल के ऊपर, और वो फिर एस एस सी सी जी एल का कोई ऑनलाइन कोर्स परचेज कर लेते हैं। अगर कोई स्टूडेंट एस एस सी एम टी एस की तैयारी कर रहा है और उसने एस एस सी एम टी एस का कोर्स ले रखा है और फिर एक महीने बाद कांस्टेबल जी डी की वैकेंसी आ जाती है तो वो फिर से कांस्टेबल जी डी का भी कोर्स ले लेता है। तो यार ये टोटल वेस्ट ऑफ टाइम भी है, वेस्ट ऑफ मनी भी है, आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स अगर आपका target एस एस सी एग्जाम्स है तो क्यों ना एक पर्टिकुलर यूनिवर्सल कोर्स परचेज करके ढंग से प्रिपरेशन की जाए। एस एस सी के एग्जाम्स में वही चार सेक्शंस आपको देखने को मिलते हैं, English, general awareness, reasoning, mathematics. मकसद तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने से, मकसद तो आपका बेस स्ट्रॉन्ग करने से है, तो क्यों बार बार आप अलग अलग कोर्स परचेज करके टाइम वेस्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स कोशिश करिएगा, अगर आपको बहुत ज्यादा जरूरत है, आपको लगता है कि हाँ कोई ऑनलाइन कोर्स मेरे रियली में हेल्प कर सकता है, तो कोशिश करेगा केवल वन टाइम इन्वेस्टमेंट करने की, बार बार इन्वेस्ट मत करेगा, टाइम और पैसा दोनों वेस्ट हो जाएंगे। बल्कि मैं तो ये कहूंगा जब आपके पास फ्रीडम है तो उसका बेनिफिट आपको उठाना चाहिए। चार सेक्शंस की आपको प्रिपरेशन करनी होती है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। फ्रेंड्स कई बार ऐसा होता है कि मैथ्स के अंदर आप वीक हो लेकिन रीजनिंग आपकी अच्छी खासी, आप सेल्फ स्टडी करके भी उसको इंप्रूव कर सकते हैं। इंग्लिश आपकी वीक है लेकिन जनरल अवेयरनेस को आप सेल्फ स्टडी करके थ्योरेटिकल पढ़ के भी कवर कर सकते हो। तो क्यों फ्रेंड्स एक एग्जाम के लिए चारों सब्जेक्ट का कोर्स परचेज करना है, क्यों कॉम्बो परचेज करना है, क्यों पैसा और टाइम दोनों वेस्ट करना है? जब आप किसी सेक्शन को खुद सेल्फ स्टडी करके भी इंप्रूव कर सकते हो, स्ट्रॉन्ग बना सकते हो, तो आप उसको सेल्फ स्टडी करिए। जोन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, जिस सब्जेक्ट में आप वीक हो, जिस सब्जेक्ट को आप खुद इंप्रूव नहीं कर पा रहे हो, उसमें आप कोर्स वगैरह परचेज कर सकते हो, टीचर की हेल्प ले सकते हो। अगर आपको केवल जरूरत है मैथमेटिक्स की तो केवल मैथ्स का ही कोर्स परचेज करें, ये नहीं कि आप पूरे टीचर के भरोसे ही बैठ गए कि हाँ बस ये सी जी एल मेरा क्रैक कराएगा। भाई टीचर कोई भी क्रैक नहीं कराता, आपको ही खुद मेहनत करनी पड़ती है, आपको ही सेल्फ स्टडी करना पड़ेगा। और शुरुआत में फंडा बता चुका हूं, अगर एक घंटे की किसी सब्जेक्ट की एक दिन में क्लास ले रहे हो तो उसका डेढ़ गुना मतलब डेढ़ घंटा आपको सेल्फ स्टडी भी पढ़ना पड़ेगा। तो थोड़ा सा संभल के चलिएगा इस चीज में कि आप कहां पर राइट डायरेक्शन में जा रहे हो, कहां पर आप रॉन्ग डायरेक्शन में जा रहे हो, कहां पर आप पैसा और टाइम दोनों बचा रहे हो, कहां पर आप पैसा और टाइम दोनों वेस्ट कर रहे हो।
बल्कि यार ये चीजें तो मैं उन सभी ऑनलाइन एजुकेटर को भी कहना चाहूंगा, अगर ये वीडियो किसी तक पहुंच पा रही है, कि आप स्टूडेंट्स के लिए चीजों को थोड़ा इजी करने की कोशिश करिए। अगर पॉसिबल हो पा रहा है, आप कोई ऑनलाइन कोर्स बना रहे हो तो स्टूडेंट्स को थोड़ी सी फ्रीडम देने की कोशिश करिए, यानी कि आप सेक्शन वाइज कोर्स बनाइए, यानी कि मैथ्स का अलग अगर सी जी एल के लिए है, रीजनिंग का अलग, जिसको रीजनिंग की जरूरत है वो रीजनिंग का परचेज करके प्रिपरेशन कर सके, एस एस सी सी जी एल का जी एस का अलग, जिसको जी एस की जरूरत है, ठीक है, इंग्लिश का अलग, इस तरीके से, ताकि स्टूडेंट्स चीजों को अच्छे समझ पाए और अफोर्ड भी कर पाए। क्योंकि इस चीज को मैं अच्छे से जानता हूं, क्योंकि मैं भी स्टूडेंट रह चुका हूं। जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं इंडिया के अंदर, मेरे हिसाब से सभी मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, सभी फाइनेंशियली इतने अच्छे नहीं है, सभी फाइनेंशियली वीक है, तो काफी सारे लोग अफोर्ड नहीं कर पाते। मैं तो अपने टाइम पर बुक्स भी अफोर्ड नहीं कर पाता था, तो इसलिए चीजें अगर इजी हो जाए तो स्टूडेंट को थोड़ा सा और अच्छा फील हो, थोड़ा और अच्छे से वो प्रिपेयर कर सके। और मैं तो ये कहूंगा यार सभी स्टूडेंट्स को ट्राई करिए फ्री करने के, ठीक है, फ्री कंटेंट कंज्यूम करने की। यूट्यूब के ऊपर सब कुछ है यार, यूट्यूब के ऊपर फ्री क्लासेस सब कुछ अवेलेबल है। बल्कि मेरा मानना तो ये है, अगर कोई ऑनलाइन टीचर आपको फ्री क्लासेस यूट्यूब के ऊपर प्रोवाइड कर रहा है, अगर वही टीचर आपको कोई ऑनलाइन कोर्स भी प्रोवाइड कर रहा है, तो मेरा मानना तो यह है कि वो टीचर आपको कोर्स के अंदर कुछ स्पेशल नहीं दे पाएगा जो कि वो फ्री क्लासेस के अंदर दे पा रहा है। लेकिन अगर वो टीचर ऐसा बोल रहा है कि हाँ आपको कोर्सेज के अंदर कुछ स्पेशल मिल जाएगा, तो मतलब फ्री में आप जो क्लास ले रहे हो उसका नुकसान है, आपको अंधेरे में रखा जा रहा है। तो उस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जितने भी टीचर है जो आपको फ्री में क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं, वो लेने का फिर कोई भी फायदा नहीं है, क्योंकि फिर आपको अपना हंड्रेड परसेंट वो टीचर वहां पर नहीं दे रहे हैं, वो केवल कोर्स में देंगे। मेरे आप एग्जाम्पल ले लीजिए, जनरल अवेयरनेस की बहुत बड़ी बड़ी मैराथन मैंने आपको यूट्यूब के ऊपर फ्री प्रोवाइड कर रखी है। अब मैं चाहता तो पेड कोर्सेज भी लगा सकता था, पेड क्लासेस भी इनको बना सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि मुझे पता है कि यार मैंने इन फ्री क्लासेस के अंदर अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, अब इससे ऊपर और मेरा कुछ हो ही नहीं सकता, तो मैं क्यों कोर्सेज बनाऊं, मैं क्यों पेड क्लासेस लगाऊं, क्योंकि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट यहां पर फ्री में ही दे दिया है। ठीक है, मैं उससे ज्यादा आपको कुछ प्रोवाइड नहीं कर सकता, फिर तो मैं आपको धोखा ही दे रहा हूं कि फ्री में भी वही और पेड कोर्सेज में भी वही, इसलिए मैं ये सब कुछ फ्री में ही रखता हूं। अगर मैं पेड लगाता तो मैं आपको फ्री क्लासेस प्रोवाइड नहीं करता, तो ये पूरा फंडा होता है। तो कोशिश करिएगा फ्री कंटेंट कंज्यूम करने की। अगर आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक को क्लियर करने के लिए जरूरत है क्लासेस की, तो फ्री में आपको अवेलेबल हो जाएगी। और फ्रेंड्स मेरा एनालिसिस भी यही कहता है, जहां तक मैंने चीजों को रिव्यू और एनालाइज किया है कि किसी भी पेड कोर्सेज के अंदर कोई भी टीचर अपना केवल fifty to sixty percent he effort दे पाता है। अगर कोई टीचर यूट्यूब के ऊपर आपको फ्री क्लासेस प्रोवाइड कर रहा है और वही टीचर अपना कोर्स भी प्रोवाइड कर रहा है, तो कोर्स में केवल fifty to sixty percent effort दे पाएगा in comparison of this free classes. जो आपको फ्री क्लासेस में देखने को मिल रहा है वो उस पेड कोर्स में उससे कम ही एफर्ट डालता है।
फ्रेंड्स, यूट्यूब के ऊपर फ्री क्लास में टीचर को अपना ज्यादा एफर्ट इसलिए भी देना पड़ता है क्योंकि उसे जरूरत होती है वहां पर स्टूडेंट्स की, सब्सक्राइबर्स की, लाइक्स की, वो टाइम की। अगर वो अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट नहीं देगा तो उसको वो सभी चीजें वहां पर नहीं मिलेंगी। और पेड कोर्सेज के अंदर वहां पर आप पे कर चुके हो, कोर्स परचेज कर चुके हो, पेमेंट दे चुके हो, और फिर वहां पर जो टीचर है वो अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाता। और फ्रेंड्स, ये चीज मैं आपको ऐसे नहीं बता रहा हूं, ये एक ह्यूमन फैक्टर होता है, ये एक ह्यूमन नेचर होता है, अंदर से चीजें ऑटोमेटिकली ऐसे होने लग जाती हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा था, केवल मैं आपको समझाने के लिए बता रहा था, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है, मैं तो यही कह रहा हूं कि फ्री सब कुछ अवेलेबल है, कंज्यूम करिए, जिस चीज की जरूरत है उस चीज को लीजिए, बाकी क्यों टाइम वेस्ट करना। यहां पर यार एक और पॉइंट मैं नोट करते हुए चलूंगा, the manipulation game. ये सबसे बड़ा पॉइंट है और मुझे इसके ऊपर कई बार हंसी भी आती है। फ्रेंड्स, the manipulation game है क्या? फ्रेंड्स, आपने कई बार नोटिस किया है, जब आप किसी ऑनलाइन टीचर से क्लासेस लेते हो, पढ़ते हो यूट्यूब के ऊपर, तो आपको उस टीचर के नाम से कुछ और यूट्यूब चैनल बने मिलेंगे। जैसे कि किसी टीचर का कोई नाम है, उसके नाम से आपको मिलेगा कि फलाना टीचर फैन पेज, फलाना टीचर फैन क्लब, फलाना टीचर के लाडले, फलाना टीचर के शेर शेरनी, इस टाइप के आपको बहुत सारे चैनल मिलेंगे। और उस चैनल के ऊपर आपको उस टीचर की छोटी छोटी क्लिप मिलेगी, और क्लिप वो होंगी जो कि उस टीचर ने ऑनलाइन क्लासेस में, लाइव क्लासेस में बातें की होंगी फालतू की, इधर उधर की, वो क्लिप्स आपको मिलेगी, ठीक है। और इनके ऊपर काफी सारे स्टूडेंट टाइम भी वेस्ट करते रहते हैं। एक ऐसी क्लिप देख ली, उनको थोड़ा सा अच्छा लगा, फिर उसके बाद दूसरी क्लिप आ गई, उसको देखने लग गए। और जब आप ऐसा करते हो तो यूट्यूब सजेशन सजेस्ट पे सजेस्ट करता रहता है और टीचर्स की जंग में भी शामिल हो जाते हैं काफी सारे स्टूडेंट्स तो प्रिपरेशन छोड़ के। फिलहाल तो हालत ऐसी है, यूट्यूब के ऊपर कोई भी टीचर अगर पढ़ा रहा है उसके नाम से आपको कोई फैन क्लब चैनल बना मिल जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि जो स्टूडेंट्स है या फिर उन टीचर्स के जो फैन है, जो स्टूडेंट्स उनको पसंद करते हैं, वो उस चैनल को बनाते होंगे और उनको क्लिप्स को अपलोड करते होंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहां पर आपको बहुत ही चालाकी से मैनिपुलेट किया जा रहा है। फ्रेंड्स, वो जो चैनल है ना फैन के नाम से बने हुए हैं, वो खुद उन्हीं टीचर्स के बनाए हुए होते हैं, खुद उन्हीं स्टडी प्लेटफॉर्म्स के द्वारा बनाए गए होते हैं। और फ्रेंड्स, उन चैनल्स को हैंडल कौन करता है? इन टीचर्स के या फिर इन स्टडी प्लेटफॉर्म्स के जो सोशल मीडिया मैनेजर्स होते हैं, सोशल मीडिया हैंडल करने वाली कंपनीज होती है, वो हैंडल करती है। अब मुझे ये सब कैसे पता है? क्योंकि फ्रेंड्स हमें भी डेली ऐसे बहुत सारे फोन कॉल्स आती है, बहुत सारी अप्रोचेज आती है, बहुत सारे ईमेल्स आते हैं कि सर हम फलाना कंपनी से बात कर रहे हैं, हम सोशल मीडिया मैनेजर आपको प्रोवाइड करेंगे, आपके जितने भी यूट्यूब चैनल है, सोशल मीडिया हैंडल है, वो सब कुछ हम खुद हैंडल करने वाले हैं, ऑडियंस को लेकर आएंगे, स्टूडेंट्स को आपके पास लेकर आएंगे, हम वर्कशॉप लेंगे, हम आपको बताएंगे कि क्लासेस में किस तरीके से बातें करनी चाहिए ताकि स्टूडेंट्स आपसे अट्रैक्ट हो सके, स्टूडेंट आपसे इमोशनली अटैच हो सके, हम आपके नाम से कुछ फैन पेजेस बनाएंगे, ठीक है, जिसके ऊपर और ज्यादा ऑडियंस आएंगे, स्टूडेंट्स आपसे इमोशनली अटैच होंगे। तो ये वो पूरा खेल है। आप, आपको लगता है कि उस टीचर के किसी फैन ने इस चैनल को बनाया है और उस टीचर की क्लिप वो अपलोड कर रहा है जिससे बहुत ज्यादा व्यूज वगैरह आ रहे हैं, नहीं, वो सोशल मीडिया मैनेजर्स होते हैं, ऐसी कंपनीज होती है जो कि ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और ये सब इसलिए किया जाता है ताकि आप उस टीचर से इमोशनली अटैच हो सको। जो टीचर बोले आप वही करो। टीचर बोले कि ये कोर्स परचेज कर लो आपको सिलेक्शन हो जाएगा, आप बिना सोचे समझे उस कोर्स को परचेज कर लोगे, क्योंकि आपके माइंड में एक अलग ही इमेज बन चुकी है, आप मैनिपुलेट हो चुके हो, ठीक है, आप इमोशनली अटैच हो सके हो। वो टीचर जो बोल रहा है आप उसकी बात नहीं टाल पाओगे। तो ये पूरा खेल चलता है, इससे आप बच के रहिएगा, ठीक है। अब यहां पर एक और मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट मैं नोट करना चाहूंगा, जितने भी ऑनलाइन एजुकेटर है, टीचर है, स्पेशल उनके लिए ये है। ये पॉइंट है हमारा try not to sell yourself, मतलब खुद को बिकने से बचाने की कोशिश करना। फ्रेंड्स ये गेम है टी शर्ट का। देखिए फ्रेंड्स, यूट्यूब के ऊपर कुछ ऐसे ऑनलाइन टीचर्स होते हैं जो कि रियली में बहुत ज्यादा सीरियस होते हैं, जो कि पढ़ाने के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करते हैं, अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट देते हैं। स्टूडेंट्स उनको काफी ज्यादा पसंद करते हैं, स्टूडेंट्स को उनका पढ़ाया हुआ समझ आता है, स्टूडेंट्स उनसे काफी ज्यादा प्रभावित रहते हैं, इसलिए काफी ऑडियंस उनके पास होती है, काफी व्यूज वगैरह अच्छे आते हैं। लेकिन फ्रेंड्स कुछ ऐसे आपत्तिजनक तत्व घूमते रहते हैं इस ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम के बीच में, जो कि यार इन ऐसे टीचर्स को खाने की कोशिश करते हैं और बुरी तरीके से खा जाते हैं। वो शार्क्स हैं, हम सिंपल लैंग्वेज में इनको शार्क्स बोलते हैं, जो कि खा जाते हैं। मतलब अगर कोई टीचर अच्छा कर रहा है तो आएंगे, उनसे बात करेंगे, उनको मैनिपुलेट करने की कोशिश करेंगे, उनको खत्म कर देंगे। आप कुछ ही दिन बाद देखोगे जिस टीचर को आप इतना पसंद करते थे, जिस टीचर का पढ़ाया हुआ आपको समझ आता था, वो कुछ ही दिन बाद किसी और की टी शर्ट आपको पहने मिलेगा। और केवल टी शर्ट का नहीं, बिना टी शर्ट के भी ये खा जाते हैं, ठीक है। जो वो बोलेंगे ऊपर वो टीचर वही करेगा, ठीक है। जिस तरीके से वो बोलेंगे कि ये करना है, ये स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करना है, वो टीचर वही करेगा, क्योंकि वो बिक चुका है एक तरीके से। अब ऐसा मैं इसलिए आपको बोल रहा हूं क्योंकि ये चीजें हमारे साथ हो, हो चुकी है। बड़ी बड़ी जो कंपनीज हैं दबा के कोशिश कर चुकी है किसी किसी तरीके से खरीद लें। काफी सारी बड़ी बड़ी कंपनीज कंपनीज के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म है जिन्होंने कचरा बना के रखा हुआ है सिस्टम को, वो खरीदने की कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से इस टीचर को हम खरीद लें, या तो ये अपना चैनल हमें दे दे या फिर अपने ही चैनल के ऊपर हमारे नाम से पढ़ाना शुरू कर दे, हम इसको टी शर्ट दे देंगे, या फिर जो हम बोल रहे हैं वो पढ़ाई हमारे कोर्स बेचे इस तरीके से, या फिर इस टीचर को हम अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर ले आए, ये अपने स्टूडेंट्स को मैनिपुलेट करेगा और फिर हमारे चैनल के ऊपर हमारे प्लेटफॉर्म को स्टूडेंट्स को भेजेगा। तो इस टाइम इस टाइप से गेम चलता रहता है, स्टूडेंट्स को पता भी नहीं चलता कि हमारे साथ हो रहा क्या हो रहा है। क्योंकि फ्रेंड जितनी भी कंपनीज या फिर जो ये आपत्तिजनक तत्व हैं ये हमें अप्रोच करने की कोशिश करते हैं, पहले हमारे सामने लिस्ट ही रखते हैं, देखिए सर हमने इनको एक्वायर कर लिया, ये टीचर हमारे अंडर पढ़ा रहा है, सारी लिस्ट हमारे पास है। फ्रेंड्स कुछ टीचर की आपने वीडियोस देखी होंगी जो कि ये बोलते हैं कि मुझे इतने करोड़ का ऑफर आया सामने से, मुझे सौ करोड़ का ऑफर आया। वो झूठ नहीं बोलते, रियलिटी है। इतने बड़े बड़े ऑफर रियली में आते हैं, हमें भी आते हैं। केवल एक वीडियो बनाने का भी पता नहीं कितने बड़े बड़े टी शर्ट पहनने का, उनका हम टी शर्ट पहन ले पता नहीं कितने लाख रुपए देने के लिए तैयार होते हैं। लेकिन कभी भी यार हमने ऐसा ऑफर एक्सेप्ट नहीं किया, खुद मेहनत की है, खुद आगे बढ़ेंगे, खुद सब कुछ करेंगे, क्योंकि स्टूडेंट्स को धोखा नहीं देना, आपकी वजह से हम यहां पर खड़े हैं।
तो यार मैं बस यही कहना चाहूंगा, जितने भी ऑनलाइन एजुकेटर है, अगर आप मेहनत के साथ आगे बढ़ रहे हो तो पढ़ते रहिए, इनके चक्कर में मत पड़िएगा, बहुत बुरी तरीके से बर्बाद कर देते हैं। मैंने बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन एजुकेटर्स को देखा है जो कि अपने चैनल के ऊपर तो पढ़ा रहे हैं अपने ही नाम से, लेकिन वो किसी और की टी शर्ट आपको पहने मिलेंगे। एक तरीके से मैनिपुलेट ही वो कर रहे हैं, जो उनको पीछे से बोला जा रहा है वो अपने चैनल के ऊपर भी वही बोल रहे हैं। वो टीचर पॉपुलर है, इसीलिए जो बड़ी बड़ी कंपनीज है, जो शार्क्स हैं, वो उसको खाने की कोशिश करते हैं कि हाँ इसके पास ऑडियंस है, अगर मैं इसको ले लूं तो वो ऑटोमेटिकली मेरे पास खींची चली आएंगे, क्योंकि स्टूडेंट्स इसके ऊपर भरोसा कर रहे हैं। और वो तो आगे तो वो कचरा प्रोवाइड कर रहे हैं, बिल्कुल कचरा कुछ भी नहीं है, टोटल वेस्ट ऑफ टाइम। और दो हज़ार इक्कीस बाईस में वो जो कंपनीज है बड़ी बड़ी है, बहुत जबरदस्त तरीके से लॉस में भी जा रही हैं, क्योंकि प्रमोशंस के ऊपर ज्यादा पैसा लगाते हैं और क्वालिटी के ऊपर बिल्कुल भी पैसा ये नहीं लगाते हैं। तो ये पूरा फंड है। और हाल ही बात है, एक महीने की भी बात नहीं है, एक बहुत बड़ा ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म जो हमारे बीच में है फिलहाल, लगभग नाइन मिलियन के आसपास सब्सक्राइबर्स उसके पास होंगे, खा चुका है, बिक चुका है। अब कुछ ही दिन बाद आपको उसका नाम चेंज, टी शर्ट सब कुछ चेंज मिलेंगे। एक ही नहीं, बहुत सारे ऐसे चल रहे हैं, क्योंकि जो हमें सामने से अप्रोच करने की कोशिश करता है वो पहले उन्हीं की लिस्ट, उन्हीं के एग्रीमेंट वगैरह हमें कॉन्ट्रैक्ट वगैरह दिखाता है। शुरुआत में इतना बड़ा अमाउंट ऑफर करेंगे कि हर कोई फिसल जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये मत सोचिएगा कि भैया मैं तो कोई कोर्स परचेज करके प्रिपरेशन नहीं कर रहा हूं, मैं तो कहीं पर इन्वेस्ट कर ही नहीं रहा हूं, मैं तो पैसे वेस्ट कर ही नहीं रहा हूं। आप कर रहे हो, आप टाइम दे रहे हो, आप टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो। आप टाइम इन्वेस्ट करो या फिर पैसा इन्वेस्ट करो, एक ही बात है, क्लियर है। तो थोड़ा सा संभल के चलिएगा इस सिस्टम में, देखिएगा आपके लिए क्या सही है क्या गलत है। बार बार एक ही चीज मैं बोल रहा हूं। एक और चीज है यार, ऑनलाइन एजुकेशन के फील्ड में फेक मोटिवेशन। काफी सारे लोग जो हैं, काफी सारे जो टीचर हैं चैनल के ऊपर आएंगे, पहले एक लंबी चौड़ी लाइन सुना देंगे जिससे आप मोटिवेट हो जाते हो, फेक मोटिवेशन में आप चले जाते हो, उसके दो मिनट बाद वहां पर कोर्स सेल होता नजर आता है, ठीक है। तो इस फेक मोटिवेशन से बचिएगा। फेक मोटिवेशन एक दो घंटे का होता है, वो हमेशा आपके अंदर नहीं रहता। वो शुरुआत की मिनट में चार पांच मोटिवेशनल लाइन आपको इसलिए सुनाई जाती है क्योंकि अगली ही मिनट उनको अपने कोर्स के बारे में बात करनी होती है। तो इस टाइप के फेक मोटिवेशन से बचिएगा, हमेशा रियल मोटिवेशन के ऊपर बिलीव रखिएगा। और रियल मोटिवेशन कहां पर आएगा? आपके पेरेंट्स की तरफ जब आप देखोगे, अंदर से ऑटोमेटिकली रियल मोटिवेशन निकल के आएगा, जो कि कभी भी खत्म नहीं होगा, हमेशा आपके साथ रहेगा, जो कि हमेशा आपको करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए पुश करते रहेगा, फोर्स करते रहेगा और हमेशा आपके अंदर एक जबरदस्त पॉजिटिव एनर्जी उत्पन्न होती रहेगी, ठीक है। तो रियल मोटिवेशन के पीछे भागिए। फ्रेंड्स आपने देखा भी होगा, बड़े बड़े स्टडी प्लेटफॉर्म्स पे डिफरेंट डिफरेंट टीचर्स कोर्स को सेल करने में पूरा जोर लगा देते हैं, जिसके बाद आप सोचते हो कि यार ये टीचर इतना जोर लगा रहा है तो डेफिनेटली कोर्स में कुछ ना कुछ दम तो होगा ही।
वो टीचर जोर इसलिए लगा रहा है क्योंकि उस टीचर को सैलरी पे नहीं बल्कि कोर्स कमीशन के बेसिस पर रखा गया है, यानी कि वो टीचर जितने का कोर्स सेल करेगा उसका कमीशन उसको दिया जाता है, यानी कि thirty percent, forty percent, fifty percent इस तरीके से कोर्स का इंसेंटिव कमीशन दिया जाता है आजकल टीचर्स को। इसलिए वो इतना जोर लगा देते हैं क्योंकि जितना जोर वो लगाएंगे, जितना ज्यादा कोर्स को सेल करेंगे, उतना ज्यादा बेनिफिट उस पर्टिकुलर टीचर को होगा। जबकि वो उस प्लेटफॉर्म पे केवल पढ़ा रहा है, उसका वो प्लेटफॉर्म नहीं है, फिर भी वो इतना मोटिवेशन के साथ, इतना पॉजिटिविटी के साथ जोर लगाता है। और फ्रेंड्स इस चीज का नुकसान स्टूडेंट्स को तो उठाना पड़ता ही है, उसी के साथ साथ भारी नुकसान उस पर्टिकुलर टीचर को भी उठाना पड़ता है, क्योंकि now teachers are transforming in salesman. क्योंकि यार एक वो टीचर है, उसका काम पढ़ाना है, और अगर वो सेल्समैन का काम करने लग जाएगा तो वो पढ़ाएगा कैसे? फ्रेंड्स अगर पूरा ध्यान कोर्स बेचने में लगाएगा तो वो अपना हंड्रेड परसेंट पढ़ाने में नहीं दे पाएगा। अगर वो हंड्रेड परसेंट पढ़ाने में अपना एफर्ट दे रहा है तो वो कोर्स बेचने में नहीं दे पाएगा। अब उसके ऊपर फोर्स है कि कोर्स बेचना है तो हंड्रेड परसेंट क्वालिटी अपने कंटेंट में नहीं दे पाता। ये तो हो गया स्टूडेंट्स को नुकसान। अब टीचर को कैसे इसका नुकसान होता है? काफी सारे लोग, काफी सारे टीचर इस वजह से जबरदस्त फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। हाल ही में इसका एक बड़ा एग्जांपल देखने को मिला था। कोई तो एक मैथमेटिक्स के टीचर है जो कि पहले किसी बड़े स्टडी प्लेटफॉर्म पे पढ़ाया करते थे, उन्होंने वो स्टडी प्लेटफॉर्म छोड़ दिया और अपना नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया जहां पर उन्होंने स्टूडेंट्स को पढ़ाना शुरू किया। उन्होंने सोचा जैसे मैं वहां पर पढ़ा रहा था ऐसे मैं यहां पर पढ़ाऊंगा, वहां पर मैं किसी और के लिए कोर्स सेल कर रहा था, यहां पर मैं खुद अपने लिए कोर्स सेल करूंगा, जितना मैं कोर्स सेल करूंगा वो सब मेरे पास आ जाएगा। तो यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया, स्टूडेंट्स ने पढ़ना शुरू किया। और जैसे कि अभी अभी मैंने बताया था कि यार एक टीचर है वो एक ही काम कर सकता है, उसका काम है पढ़ाना। अगर उसको सेल्समैन में ट्रांसफर किया जाएगा तो वो जो टीचर वाली क्वालिटी है वो उसके अंदर से निकल जाएगी। जो स्टूडेंट्स उसको एज अ टीचर फॉलो कर रहे थे वो उसके पास से निकलते चले जाएंगे, वो उसको छोड़ते चले जाएंगे। और ऐसा ही इस टीचर के साथ हुआ था। उन्होंने सोचा कि मैं कोर्स बनाऊंगा, कोर्स सेल करूंगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे देखेंगे, और हालत ऐसी हुई कि जो टीचर वो इतना पॉपुलर था, उसकी वीडियोस स्टूडेंट्स नहीं देख रहे थे, व्यूज नहीं आ रहे थे, कोर्स सेल कर रहे थे मैथ्स के, वो कोर्स नहीं परचेज किए जा रहे थे, जिसकी वजह से उस टीचर ने फ्रस्ट्रेट होके यूट्यूब के ऊपर एक दो घंटे का शायद लाइव सेशन किया, जिसमें बहुत बुरी तरीके से रोए कि सपोर्ट करिए, व्यूज देखिए मेरी वीडियो, कोर्स परचेज करिए, क्यू आर वगैरह लगाया, मेरे ऊपर इतना लोन है। तो यार ऐसी हरकतें करनी पड़ती है। तो यार मतलब ये क्लासेस चल रही है, ऑनलाइन पढ़ाना खुद आपने डिसाइड किया, फिर ये क्या हरकतें क्लासेस में हो रही है। तो पहले ही बेस्ट केस सिनेरियो और वर्स्ट केस सिनेरियो सोच के स्टार्ट करना चाहिए था कि मैं क्या कर रहा हूं, स्टूडेंट्स को क्या पसंद है, स्टूडेंट्स को पढ़ना पसंद है, स्टूडेंट्स पढ़ने आते हैं, तो वही चीज उनको अगर प्रोवाइड किया जाए डेफिनेटली आपकी वीडियोस लोग देखेंगे, आपके लेक्चर लोग देखेंगे। जो आपका कैरेक्टर था उसी पे रहिए, कभी भी अपना कैरेक्टर इंसान को नहीं छोड़ना चाहिए किसी और को देख के। क्लियर है? वो तो एक बड़ा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म था जो कि चीजों को मैनेज करता था, उसके पास फंडिंग थी। यहां पर आप खुद अकेले कर रहे हो, या तो आप पढ़ा लो या फिर आप बिजनेस कर लो, एक ही चीज हो सकता है। तो मेरी तो सभी टीचर्स के लिए एडवाइस यही है कि यार कंटेंट के ऊपर, स्टडी के ऊपर ज्यादा फोकस करें, टीचिंग के ऊपर ज्यादा फोकस करें। और अगर आप किसी बड़े स्टडी प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हो तो कोशिश करिएगा सैलरी बेसिस वहां पर आप अपना टाइम दीजिएगा, इससे ज्यादा बेनिफिट होगा आपको भी और स्टूडेंट्स को भी, क्योंकि वो चीजें फ्रस्ट्रेट करती है, माइंड के ऊपर स्ट्रेस डालती है, माइंड के ऊपर फोर्स डालती है, और काफी सारे टीचर इससे जूझ रहे हैं आजकल के टाइम पे, ठीक है, जो कमीशन बेस्ड वाला सिस्टम मैंने आपको बताया। तो यार ये सब कुछ चल रहा है तो इनसे बच के रहिएगा। टीचर भी पता नहीं आजकल क्या क्या हरकतें कर रहे हैं, क्लास में आके रो रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो यार मुझे तो डेफिनेटली बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो यार ये चीजें मुझे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि टीचर खुद यहाँ पर डिसाइड कर रहा है कि मैं स्टूडेंट्स को ऐसे पढ़ाऊंगा, मैं अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट करूंगा, या फिर मुझे किसी स्टडी प्लेटफॉर्म से जुड़ना चाहिए या फिर नहीं, इसके बेस्ट के सिनेरियो क्या रहेंगे, वेस्ट के सिनेरियो क्या रहेंगे, स्टडी प्लेटफॉर्म मेरा किस तरीके से फायदा उठा सकता है, तो इतना तो दिमाग है। तो यार इन चीजों से थोड़ा सा बचिए। फोकस ऑन सेल्फ स्टडी, हमेशा बोलता हूं सेल्फ स्टडी के ऊपर ज्यादा फोकस करिए फ्रेंड्स। अगर एक घंटे की ऑनलाइन क्लास ले रहे हो उसका डेढ़ गुना डेढ़ घंटा सेल्फ स्टडी को भी दीजिए, जो क्लास में पढ़ा सेल्फ स्टडी को भी उससे ज्यादा डेढ़ गुना आपको टाइम देना चाहिए, ठीक है। जब बहुत ज्यादा जरूरत हो कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, बेस स्ट्रॉन्ग करने के लिए, तभी सेलेक्टेड, ठीक है, टारगेटेड क्लासेस वगैरह लीजिएगा। और हाँ, रिवीजन के ऊपर ज्यादा फोकस करिए, और रिवीजन भी बाय सेल्फ खुद रिवीजन करिए। ये मत सोचिएगा कि कोई टीचर रिवीजन सेशन लेकर आ रहा है ऑनलाइन क्लासेस में, आपका रिवीजन करा रहा है और आप केवल क्लासेस दे रहे हो, वो क्वेश्चन सोल्व कर रहा है और आप केवल मजे में क्लासेस देख रहे हो और मेरा तो रिवीजन हो गया, ये कुछ नहीं होता। रिवीजन का मतलब है कि आप खुद बुक हटा रहे हो, खुद रिवाइज कर रहे हो, चीजों को अपने हाथ का इस्तेमाल कर रहे हो, पेन से लिख रहे हो, ठीक है, खुद सेल्फ स्टडी करके रिवीजन करते रहिएगा, ठीक है। ये नहीं कि टीचर ने मेरा तो रिवीजन करा दिया और मेरा हो गया, ठीक है, by self not by teacher. एक और है मोबाइल एडिक्शन की बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, काफी सारे लोगों ने पूछा, काफी सारे लोग मोबाइल में तीन तीन चार चार घंटे निकाल देते हैं, पता नहीं कुछ Instagram के ऊपर रील देख रहे हैं, फेसबुक के ऊपर रील शॉर्ट्स देख रहे हैं। तो यार मोबाइल एडिक्शन से बचे, जितने भी फालतू की नोटिफिकेशंस है उन सभी को आज ही ऑफ कर दीजिए, फोन आपका बार बार बीप नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो प्रॉपर टाइम सेट कर लीजिए कि दिन में मैं मॉर्निंग में केवल पंद्रह मिनट, दोपहर में बीस मिनट या फिर शाम में दस पंद्रह मिनट नोटिफिकेशन वगैरह चेक करूंगा, बाकी मोबाइल एडिक्शन से दूर रखिए रहिए। जो क्लासेस वगैरह लेने की जरूरत है मोबाइल का वहीं पर इस्तेमाल करिए, सही इस्तेमाल इसका करिए। और साथ ही फ्रेंड्स हाईएस्ट स्कोर करने के लिए आपको मॉक वगैरह के ऊपर ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। दो टाइप की मॉक होती है, एक तो जहां पर आप खुद मॉक लगा रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो मोबाइल के अंदर टाइमर सेट करके। एक मॉक लगाना वो होता है जहां पर टीचर एग्जाम से पहले लेकर आ जाता है कि S S C C H S L mock test, all India test, वो मॉक लगाना नहीं हुआ। मॉक लगाना उसको बोलते हैं जब आप बाई सेल्फ करते हो, खुद करते हो, ठीक है। तो मॉक हमेशा लगाते रहिएगा। और हाँ, आजकल एक और बड़ा चक्कर चल रहा है स्टूडेंट्स के बीच में लाइब्रेरी का। बहुत सारे लोग आंख बंद करके एक दूसरे को देख के लाइब्रेरी ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि वहां पर आपको इंटरनेट, ए सी वगैरह सब कुछ मिल जाता है, शांत माहौल मिल जाता है। फ्रेंड्स अगर आपको लाइब्रेरी के अंदर एडिशनल बुक वगैरह नहीं मिल रही है तो लाइब्रेरी का कोई भी फायदा नहीं है। लाइब्रेरी का मतलब होता है कि एक शांत जहां जहां पर आपको बुक्स वगैरह पढ़ने को मिल रहा है। बुक्स आप घर से ले जा रहे हो, इंटरनेट आपका उतना ही खर्च हो रहा है, पांच सौ छह सौ रुपए देकर आप लाइब्रेरी में टाइम वेस्ट कर रहे हो। घर पे ही एक शांत कोना पकड़ लीजिए, डेटा आपके पास ही है और खुद प्रिपरेशन करिए, क्यों टाइम और पैसा दोनों वेस्ट करना है। लेकिन अगर आपको लगता है कि यहाँ एनवायरनमेंट अच्छा बन रहा है वहां पर प्रिपरेशन का, तो आप जा सकते हो। मेरा मानना तो यह है कि अच्छा स्टूडेंट वही है जो कि हर माहौल में प्रिपरेशन कर सके। ये क्या होता है कि मैं तो केवल लाइब्रेरी में ही पढ़ सकता हूं, घर पे तो मैं पढ़ ही नहीं सकता। हर तरीके का यार बनिए, आप खुद को स्ट्रॉन्ग बनाइए ताकि चैलेंजेस को आप उखाड़ के फेंक सको। और खुद को यार दूसरों से कभी भी कंपेयर मत करिए कि यार उसने वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक कर लिया, मैं नहीं कर पाया, उसके इतने मार्क्स आ गए, मैं नहीं कर पाया, वो सी जी एल की तैयारी कर रहा है, मैं सी एच एस एल की क्यों कर रहा हूं। खुद को कंपेयर नहीं करना। उसका स्टेटस कुछ और है, उसकी सिचुएशन कुछ और रही होगी, उसके माइंड में आप नहीं घुस रहे हो, वो आपके माइंड में नहीं घुस रहा है। तो अपने अकॉर्डिंग चलिए, जो आपको अच्छा लगे, जो दिल से आवाज आती है उसको करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। दिमाग से नहीं, यहां पर थोड़ा दिल से भी चलना पड़ेगा। First focus on conceptual portion. पहले जब आप प्रिपरेशन करना शुरू करो कॉन्सेप्चुअल पार्ट के ऊपर फोकस करो, डायरेक्टली क्वेश्चंस के ऊपर स्ट्राइक मत मार दीजिएगा। जैसे ही अब सी एच एस एल की वैकेंसी आएगी, बहुत सारे ऑनलाइन टीचर क्लासेस लेकर आ जाएंगे जहां पर आपको केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर प्रैक्टिस करा रहे होंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर प्रैक्टिस तो आप खुद भी कर सकते हो और खुद ही करना चाहिए, तभी आपकी हार्डकोर प्रैक्टिस मानी जाएगी, ठीक है। तो पहले कॉन्सेप्चुअल पार्ट पर पहले बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करिए टॉपिक वाइज, उसके बाद हार्डकोर प्रैक्टिस करने के लिए बाई सेल्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। हमेशा नोट्स बनाते हुए प्रिपरेशन करिएगा। ऑनलाइन क्लास आप अगर एक घंटे की ले रहे हो तो आधा घंटा नोट्स बनाने में भी लगाइएगा। इसलिए मैं बोलता हूं लाइव क्लासेस को अवॉइड करिएगा, क्योंकि लाइव क्लासेस के टाइम पर बहुत सारे स्टूडेंट्स नोट्स नहीं बना पाते, तो नोट्स बनाते हुए चलिएगा। अगर रिकॉर्डेड क्लास है, पॉज करके आप नोट्स वगैरह अच्छे से आसानी से बना सकते हो, ठीक है। और काफी सारे लोग जो है जॉब के फेक अपडेट्स वगैरह आपको प्रोवाइड करते रहते हैं। काफी सारे लोगों की शिकायत भी मुझे आती रहती है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि ई पी एफ ओ की वैकेंसी आने वाली है इस तारीख से, कुछ लोग बोल रहे हैं कि एम टी एस की वैकेंसी में बीस हजार वैकेंसीज इस बार आने वाली है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि आर्मी ऑर्डिनेंस की भर्ती आने वाली है, कुछ लोग यू पी पुलिस की वैकेंसी आ गई बस पांच तारीख से, कुछ लोग ऐसा कहते हैं इंडियन पोस्ट गार्ड की वैकेंसी बोल रहे हैं, पोस्टमैन की वैकेंसी आने वाली है एक लाख मेल गार्ड। इस तरीके के अपडेट यूट्यूब के ऊपर चलते रहते हैं। तो यार इनके पीछे टाइम वेस्ट मत करेगा। एक स्टूडेंट एक दिन मुझे मिला था, मुझे बोलने लग गया कि भैया इस बार तो चाहे कुछ भी हो जाए सी एच एस एल एग्जाम crack करके ही रहूंगा। मैंने पूछा कि लास्ट टाइम कितने मार्क्स आए थे, बोलने लग गया कि लास्ट टाइम तो मैंने मिस कर दिया था एग्जाम। मैंने पूछा क्यों, उसका जवाब था कि भैया उन सर ने बोला था कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी नेक्स्ट मंथ ही आ रही है, और किसी ने बोला था कि इंडियन पोस्ट के अंदर मेल गार्ड क्लर्क की वैकेंसी आने वाली है एक लाख, तो मैंने सोचा क्यों ना सी एच एस एल को छोड़कर उनके लिए प्रिपरेशन की जाए, वो थोड़ा एग्जाम ईजी हो जाएगा। तो क्या किया, अपना खुद का नुकसान किया, सी एच एस एल की अच्छी भली तैयारी कर रहा था वो छोड़ के यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी में लगा दिया। अब वैकेंसी का कोई आता पता नहीं है। तो यार कुछ टीचर्स भी होते हैं, कोई यूट्यूब चैनल भी होते हैं जो कि दो साल पहले से ही मतलब आतंक मचा के रखते हैं कि वैकेंसी आने वाली है आने वाली है, क्योंकि उन्हें तो दो साल तक बिंदास अपना कोर्स बेचना है, बार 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 हर, हर महीने रिन्यू करके।
तो जब वैकेंसी आ जाए कोर्स वगैरह के पीछे तब भागिएगा, अपने अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करते रहिए। शुरुआत में ही बताया था, अगर कोर्सेज की जरूरत पड़ रही है, क्लासेस की जरूरत पड़ रही है तो यूनिवर्सल क्लासेस लीजिए, ऐसे कोर्सेज परचेज करिए जिनसे आप हर एक एग्जाम को क्रैक करने लायक बन सको। ये नहीं कि यूपी पुलिस कांस्टेबल भी ले लिया, एस एस सी एम टी एस भी ले लिया, कांस्टेबल जी डी भी ले लिया, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भी ले लिया और फिर किसी भी एग्जाम में Selection नहीं हुआ। तो चीजों को समझिए, ध्यान से दीजिए और जो फेक जॉब अपडेट देते हैं उनसे भी बच के रहिएगा, ठीक है। मैं आपको जब पूरी श्योरिटी हो जाती है, जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाता है तब अपडेट देता हूं। काफी सारे लोग बोल रहे हैं कि ई पी एफ ओ आ रहा है, आ रहा है, कहां आ रहा है? आर टी आई डाली, आर टी आई में हंड्रेड परसेंट इंफॉर्मेशन नहीं मिलती, काफी सारे लोग को नहीं पता होगा। थोड़े रूल वगैरह इसके पढ़िए, क्या कहता है आर टी आई का रूल भी, कितनी राइट इंफॉर्मेशन वो आपको देता है। तो इन्हीं के चक्कर में इनके पीछे टाइम वेस्ट मत करिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, बताने को तो बहुत सारी चीजें हैं, पर्दे हटाने को तो बहुत सारे पर्दे हैं जो कि मैं हटाता चला जाऊंगा, वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी। बस कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि मैंने सोचा आपको बताना जरूरी है, आपको भी समझना चाहिए। हमें तो सब कुछ पता है कि पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, आपको भी पता रहना चाहिए, ठीक है। ये वीडियो बनाने का मेरा पर्पज यही है कि यार जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो कि ऑनलाइन स्टडी का सहारा लेते हैं, आंख बंद करके अंधाधुंध प्रिपरेशन मत करिए, चीजों को एनालाइज करिए, जहां से आप ले रहे हो, जहां पर आप इन्वेस्ट कर रहे हो उसको भी एनालाइज करिए, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी इकट्ठा करिए। अंधाधुंध कहीं पर भी पैसा और टाइम इन्वेस्ट मत करिए, थोड़ा सा संभल के चलिए। जिन चीजों की जरूरत है उसी के ऊपर टाइम या फिर पैसा इन्वेस्ट करिए। अगर आपको जरूरत नहीं है तो सेल्फ स्टडी के ऊपर भरोसा रखिए, खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, आप कुछ भी फोड़ सकते हो अगर डेडिकेशन अंदर है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आई है, आप चीजों को समझ गए हो, मेरे वीडियो बनाने का पर्पज आप समझ गए हो, तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, ताकि सभी जो स्टूडेंट्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, उनको एक सही डायरेक्शन मिल सके। तो चलिए, बाकी कुछ और चीजें जो कि मैं ऐसे नहीं बता सकता, बाकी किसी और दिन देखेंगे। तो चलिए, वीडियो पसंद आया लाइक करिएगा, दोस्तों या शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।